हेलो दोस्तों, मैं आपका डेयरी फार्मर दोस्त मधुसूदन हाजिर है फिर से नई और सही जानकारी के साथ। आज हम दो टॉपिक पर बात करने वाले हैं। पहला टॉपिक ये है कि नए फार्मर जब डेयरी फार्म की शुरुआत करते हैं तो वह एक बजट नहीं बना पाते हैं कि कितने बजट में कितनी गायें आ सकती हैं और उन गायों के लिए शेड वगैरह का जो खर्च है लगभग कितना हो जाएगा। दूसरा टॉपिक यह रहेगा कि अच्छी गाय कितने दाम में हमें मिलेगी। तो शुरू करते हैं हमारे आज के इस टॉपिक को। सबसे पहला जो टॉपिक है वो है कि हमें हमें जो अच्छी गाय है वो क्या दाम में मिल जाएगी। तो सबसे जो अच्छी गाय है हमें दाम लगभग जो हम शुरुआत कर रहे हैं डेयरी फार्म की, तो अच्छी गाय के लिए आप लगभग, आप यदि पंजाब जाते हैं तो गाय की कीमत लगभग एक लाख, डेढ़ लाख, पौने दो लाख या सत्तर हज़ार से ऊपर ही गाय आपको मिलती है। कई बार होता यह है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नए फार्मर को, नए युवा को देखकर जो गाय का दाम है वो काफ़ी ज़्यादा बताते हैं और गाय की जो क्वालिटी है, जो खूबियाँ हैं वो बड़ा चढ़ाकर उनको बताते हैं और गाय उनको बेच देते हैं जो काफ़ी महंगी बेचते हैं। तो आप इन धोखे में ना फंसें और जो अच्छी गाय हैं लगभग आपके डेयरी फार्म की शुरुआत करने के लिए अच्छी गाय का जो बजट है आप लेकर चलिए लगभग सत्तर से पिचहत्तर हज़ार का बजट। पिचहत्तर हज़ार में आपको लगभग दस लीटर एक समय की milking वाली गाय मिल जाएगी। हाँ, हो सकता हूँ आपको थोड़ा ढूंढना पड़े, थोड़ी सी आपको अपना पेशेंस रखना पड़े कि ऐसा नहीं कि गाय नहीं मिलेगी और आप जो भी गाय दस गाय देखने के बाद में ग्यारहवीं गाय आप महंगी खरीद लें। ऐसा नहीं होता है कि हमें सस्ती गाय और अच्छे दाम में नहीं मिले, क्योंकि जो पंजाब है वहाँ पर हर तरह की गाय आपको मिलेगी। मैं आपको बता देता हूँ हमारी जो सारी गायें हैं क्या दाम में हमने खरीदी थी और क्या milking वो कर रही हैं। कुछ गायें हमारी एक्सपायर भी हुई हैं, मैं उनका भी आपको बता देता हूँ कि जो गाय हमारी एक्सपायर हुई है लगभग मैंने सत्तर हज़ार रुपये में फर्स्ट लैक्टेशन की गाय खरीदी थी और लगभग सत्तर सत्तर हज़ार में दो गाय खरीदी थी, दो बछड़ियाँ खरीदी थी जो हमारे यहाँ आकर जन गई थी, पंजाब से हमने खरीदी थी। लगभग एक चालीस में हमें घर पर डिलीवरी हो गई थी। तो कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छी गाय थी और उसने दस लीटर एक समय का milking भी किया था, पर किसी कारणवश वो एक्सपायर कर गई। तो मैं बता देता हूँ कि हमारी सारी गायें जो अभी हैं हमारे फार्म पर, उनकी क्या-क्या कीमत है और क्या-क्या उनने milking करी है और मैंने कहाँ से किस प्रकार से खरीदी करी थी। तो आप देख सकते हैं ये वाली जो बछड़ी है ये फर्स्ट लैक्टेशन में अभी milking कर रही हैं और लगभग तीन महीने की प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। इसका जो अडर है वो काफ़ी फिक्स है, प्योर एच एफ ब्रीड नहीं है, परंतु काफ़ी अच्छी नस्ल की गाय है और काफ़ी अच्छा अडर इसका आप देख सकते हैं।
और हमने लगभग इसको सत्तर हज़ार रुपये में जो हमारी गाय एक्सपायर हो गई है, ये दोनों बछड़ियाँ एक साथ खरीदी थी और सत्तर हज़ार में ये और सत्तर में वो, दोनों सत्तर हज़ार, सत्तर सत्तर हज़ार में हमने एक चालीस में घर पर डिलीवर हो चुकी थी। हमने इसे गंगानगर से परचेस किया था और काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका रहा है। लगभग ग्यारह लीटर एक समय का milking इसने करी है और अभी लगभग दस लीटर नौ लीटर ये एक समय का milking कर रही है। ये वाली जो गाय है लगभग हमने उनसत्तर हज़ार रुपये में जयपुर से खरीदी थी। इसकी milking सुबह शाम और दोपहर लगभग नौ नौ लीटर हमने वहाँ पर कर कर खरीदी थी। कुछ कारणवश ये बीमार हो चुकी थी हमारे फार्म पर, इसीलिए इसकी milking लगभग छः सात लीटर एक समय का अभी हो रहा है और कहीं ना कहीं इसने दस दस लीटर milking दोनों समय करी है हमारे फार्म पर भी कुछ दिनों तक। ये वाली जो गाय है हमने लगभग सड़सठ हज़ार रुपये में हमारे घर पर डिलीवर हो गई थी और यह गाय हमने गंगानगर से परचेस करी थी और इसका जो milking रिकॉर्ड रहा है काफ़ी शानदार इसका milking रिकॉर्ड रहा है। प्योर एचएफ नहीं है परंतु इसका जो milking रहा है लगभग चौबीस लीटर पूरे दिन का milking रहा है। फेस क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, गाय की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, प्योर नहीं है परंतु काफ़ी अच्छी गाय है। फिक्स अडर इसका है और milking काफ़ी शानदार करी है। एक और गाय आप देख सकते हैं, ये वाली गाय हमने सत्तर हज़ार रुपये में हमारे पास के गांव से खरीदी थी। काफ़ी अच्छी गाय ये रही है। सेकंड टाइम में हमारे यहाँ जनी थी और इसने बछड़ी दी थी। लगभग बारह लीटर इसने एक समय का milking किया है, यानी चौबीस लीटर इसने milking किया है दोनों समय का। एक और गाय मैं आपको दिखा देता हूँ। लगभग ये वाली जो गाय है छोटी सी, यह गाय और यह गाय दोनों सगी बहनें हैं, जुड़वा बहनें हैं और दोनों हमने एक चालीस में खरीदी थी। एक चालीस में हमारे घर पर डिलीवरी हो चुकी थी इनकी। दोनों सेकंड टाइमर हमने परचेस करी थी, सेकंड टाइम हमारे घर पर जनी थी। अभी इसने थर्ड टाइम पर जो है इसने बच्चा गिरा दिया है, पर लगभग आठ लीटर ये milking करने लगी है। इसने भी दस लीटर एक समय का milking किया था और लगभग अभी आठ लीटर एक समय का milking कर रही है। तो आपने देखी हमारी कुछ गायें जो हमने गंगानगर और हमारे पास के गांव से परचेस करी हैं। काफ़ी अच्छी गायें ये निकली हैं हमारी और प्राइस भी आपको बताए हैं मैंने, काफ़ी अच्छे दाम में हमें मिल चुकी थी, परंतु हमें कुछ प्रयास करना पड़ा, कुछ पेशेंस रखना पड़ा कि अच्छी गाय हमें अच्छे दाम में मिल सकती है। तो आप भी यदि नए फार्मर हैं, नए युवा हैं, डेयरी फार्म की शुरुआत करना चाहते हैं, तो अचानक से ऐसा नहीं कि कोई आपको एक लाख चालीस हज़ार कीमत एक गाय का बताए और आप उसको एक लाख रुपए दे के आ जाए, या आप उसको एक लाख दस हज़ार में देकर आप यूँ सोच ले कि चालीस हज़ार कम दाम में मिल गई हैं, परंतु ऐसा नहीं है। उस गाय की क्वालिटी जो होती है उसी क्वालिटी से आप पैसे दीजिए।
और आप जब शुरुआती दौर में नए नए युवा हैं, नया डेयरी फार्म सेटअप करना चाहते हैं, तो आप जो गाय की कीमत है लगभग अस्सी हज़ार रुपये से ऊपर गाय मत खरीदिएगा। लगभग पिचहत्तर हज़ार, सत्तर हज़ार में आप गाय खरीदिएगा, काफ़ी शानदार गाय खरीदिएगा। और हमारे एक जो सब्सक्राइबर हैं, आ, आ, मुझे एग्जैक्ट लोकेशन पता नहीं है, परंतु उनका जो लोकेशन है बनारस में है। उनने मुझे फ़ोन भी लगाया था और उनने मुझे वीडियो भी शेयर किया है। उनने एक गाय परचेस करी है, काफ़ी शानदार गाय उनने परचेस करी है और आप भी खरीद सकते हैं। काफ़ी अच्छे दाम में उनने गाय खरीदी है। लगभग मुझे उन्होंने जो दाम बताया है वो सेवेंटी फाइव बताया है और काफ़ी अच्छी गाय है। आप भी इसी प्रकार से अच्छी गाय खरीदिएगा और प्राइस आपको सेवेंटी फाइव एट्टी मैक्सिमम रखना है, क्योंकि जो प्राइस है आपका शुरुआती दौर है तो कहीं सीखना समझना आपको मिलेगा और आप अचानक से महंगी गाय नहीं खरीदेगा और अपने फार्म की शुरुआत करिएगा। आज का जो दूसरा टॉपिक है हमारा कि जब हम 10 गाय शुरुआत दौर में रखना चाहते हैं और डेयरी फार्म की शुरुआत करना चाहते हैं तो हमारी जो लागत है क्या आएगी, हमारे पूरे डेयरी फार्म का सेटअप में कितना खर्चा आएगा। तो मैं आपको बता देता हूँ जो लगभग कैलकुलेशन मेरा है कि आपको एक गाय लगभग सत्तर से पिचहत्तर हज़ार रुपये के बीच खरीदनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप अस्सी हज़ार रुपये दें और अस्सी हज़ार से नीचे और लगभग सत्तर हज़ार से ऊपर या कम में भी आपको अच्छी गाय मिलती हो तो आप खरीद सकते हैं, पर सत्तर हज़ार से कम में आपको दस लीटर से कम की गाय मिलेगी एक समय का। परंतु सत्तर से ऊपर और अस्सी से नीचे गाय खरीदिए और उसका milking रिकॉर्ड होना चाहिए लगभग बीस से बाईस लीटर पूरे दिन का। इससे कम वाली गाय खरीदना आपके लिए थोड़ा जो नुकसानदायक हो सकता है अपने फार्म के लिए, क्योंकि जब milking कम करती है गाय तो हमारे फार्म को काफ़ी लॉस होता है और जो गाय का जो milking है एंडिंग तक जो कम milking करती हैं, जो अच्छी ब्रीड नहीं होती हैं तो वो एंडिंग में milking काफ़ी कम कर देती हैं। एंडिंग में जब हम लोग जो अगले लैक्टेशन के लिए उसे दूध निकालना छोड़ते हैं, दूध निकालना बंद करते हैं तो काफ़ी milking कम हो जाती हैं, लगभग एक दो लीटर ही milking करती हैं। इसीलिए आप थोड़ी अच्छी क्वालिटी की गाय खरीदें और हाई milking जैसे 20 लीटर दिन का जो गाय कर देती हूँ आपके नज़रिए में, आपके जो एक्सपीरियंस में, उसी प्रकार की गाय आप खरीदिएगा और फार्म की शुरुआत करिएगा। तो आ, मैं कैलकुलेशन लेके चलता हूँ, लगभग सत्तर से अस्सी हज़ार के बीच की गाय, अच्छी गाय मिल सकती हैं, लगभग बीस से बाईस लीटर पर दिन का।
और जब आप इस दाम में गाय खरीदेगा तो आपको लगभग 10 गाय के लिए कितना जो डेयरी फार्म का है बजट वो आएगा। यदि आपके घर की ज़मीन है, यदि ज़मीन के प्राइस हर जगह अलग अलग होते हैं, तो यदि आपके घर की ज़मीन है और घर का जो फीड है, जो सूखा शुक्ला होता है, जो शुक्ला होता है, ड्राई फोडर होता है, यदि आपके घर का है, आपके घर पर ज़मीन है और आप गेहूं बोते हैं और वह शुक्ला आपके घर से निकलता है, आपके खेत से निकलता है और ज़मीन आपके खुद की है, तो एक गाय लगभग 10 गाय का जो मैनेजमेंट है, 10 गाय का डेयरी फार्म शुरू करने के लिए आपको लगभग 10 से साढ़े दस लाख की ज़रूरत होगी, जिसमें आपके डेयरी फार्म का शेड भी आ जाएगा और कुछ इक्विपमेंट हैं वो भी आ जाएंगे। तो लगभग 10 लाख में 10 गाय हम सेटल कर सकते हैं और ज़मीन अपने घर की होना चाहिए और जो सुखला निकलता है, जो भूसा निकलता है, वो अपने खेत का होना चाहिए। तो यही कैलकुलेशन से हमने भी डेयरी फार्म शुरू किया था और हमारी जो 10 गाय हैं, 10 लाख में जो शेड है वो रेडी हो चुका था और गाय भी हमने खरीद ली थी। लगभग 70 से पिचहत्तर हज़ार की गाय हमने खरीदी थी, जो काफ़ी अच्छे दाम में हमें मिल गई थी। और उसके साथ साथ जो शेड है, लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के हिसाब से एक गाय का शेड, नीचे का जो फर्श है हमने अभी नहीं बनाया है, पर अभी हम बनाने वाले हैं कुछ ही दिनों के बाद में। और जो शेड है वो भी आपका आ जाएगा लगभग पिचहत्तर हज़ार की गाय और पच्चीस हज़ार में शेड, फर्श और कुछ मशीनरी इक्विपमेंट। तो उसी प्रकार से 10 गाय का डेयरी फार्म आप 10 लाख रुपए में सेटल कर सकते हैं और अपना डेयरी फार्म की शुरुआत कर सकते हैं। इसी प्रकार से 5 गाय यदि आप रखना चाहते हैं, घर की ज़मीन है और सुखला आपके खेत का निकलता हो, तो आप 5 गाय का जो डेयरी फार्म है 5 लाख में शुरू कर सकते हैं, जिसमें उनका शेड हो जाएगा और मशीनरी इक्विपमेंट हो जाएगा। तो इसी प्रकार से डेयरी फार्म का कैलकुलेशन होता है। 70 से अस्सी हज़ार के बीच की गाय आप खरीदिए, लगभग 1 लाख एक गाय का मान के चलिए और डेयरी फार्म सेटल कर सकते हैं। और भी अधिक जानकारी के लिए आप हमें कमेंट करिए, हम बनाएंगे उस टॉपिक पर वीडियो। कमेंट करना ना भूलिएगा और अगला वीडियो देखना ना भूलिएगा, क्योंकि हर वीडियो में हम लाने वाले हैं कुछ खास। इसीलिए करिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नई और सही जानकारी के साथ।